नमस्कार, आप देख रहे हैं NDTV Rajasthan और मैं हूं मनीष शर्मा। आज बात होगी अगले आधे घंटे महिला सुरक्षा को लेकर Rajasthan में जो बीते कई सालों से एक बड़ा मुद्दा बना रहा है और बदस्तूर महिलाओं के साथ अपराध Rajasthan में जारी हैं। आपने पुलिस थानों पर अक्सर एक लाइन लिखी देखी होगी, अपराधियों में भय, आम जन में विश्वास। पुलिस इस नारे से अपनी छवि चमकाने की लाख कोशिशें करे, लेकिन हमारे आसपास होने वाली घटनाएं अक्सर पूरे पुलिस महकमे और सरकारों के दावे की बखिया उधेड़कर पूरे समाज को झकझोर देती हैं। ये नारा उल्टा साबित होता दिखाई पड़ता है, यानी अपराधियों में विश्वास और आम जन में खौफ। ताजा मामला इसी तरह के आमजन में खौफ का Kotputli से है, जहां पुलिस से सुरक्षा मांग रही दुष्कर्म पीड़िता पर आरोपी ने धारदार हथियार से इतने वार किए कि उसका अंग अंग घायल कर दिया और गोली भी मार दी। अब पीड़िता वेंटिलेटर पर मौत से लड़ाई लड़ रही है। इस घटना ने 11 साल पहले देश की राजधानी दिल्ली में हुए निर्भया कांड की याद भी दिला दी है। बीते साल चुनाव में महिला अत्याचार नहीं सहेगा Rajasthan का नारा देने वाली BJP ने नई सरकार बनाई, लेकिन दुष्कर्म और अब महिला अपराधों को लेकर देश भर में चर्चित रहे Rajasthan के अपराधों को लेकर वही पुराने हाल दिखाई पड़ रहे हैं। महिला अपराध से लेकर गैंगस्टरों पर लगाम के दावों के मुताबिक फिलहाल हालात उतने उजले दिखाई नहीं दे रहे हैं Rajasthan वासियों को। इसी पर हम चर्चा करेंगे अगले आधे घंटे की दरिंदगी कैसे सहेगा Rajasthan. मेहमान हमारे साथ होंगे, उससे पहले आपको ग्राफिक्स के जरिए समझा देते हैं क्या मामला है। प्रदेश में निर्भया जैसी हैवानियत देखने को मिली है। आरोपी ने पहले रेप किया, धमकी दी और हमले की खौफनाक वारदात को भी अंजाम दिया। Kotputli में थाने से बताया जा रहा है सिर्फ 50 मीटर की दूरी पर इस खौफनाक वारदात को अंजाम दिया। गंडासे से 20 वार किए महिला पर, पीड़िता को गोली भी मारी गई। चश्मदीद भाई पर भी सरिये से हमला किया गया। गंडासे से युवती के अंग अंग पर हमला किया गया। हमले इतने आ, कहें कि बहुत ज्यादा हैं, सिर फट गया है, 5 से ज्यादा गहरे घाव हैं, कान पर भी चोटें आई हैं, दिमाग, फेफड़ों और पैनक्रियाज में भी गहरी चोटें हैं। अगली ग्राफिक का रुख करेंगे। आपको बताएं पूरी जो वारदात है उसकी कहानी क्या है। जून 2023 में प्रागपुरा में मामला दर्ज कराया गया था। नवंबर में जमानत पर छूट का आया आरोपी राजेंद्र यादव फिर पीड़िता को धमकियां देने लगा, कहा कि केस वापस लो वरना मार दूंगा, ये तक धमकी दी, ये परिजनों का कहना है। पीड़िता ने केस वापस लेने से इनकार कर दिया और फिर उसके बाद 24 फरवरी की वो शाम शनिवार को अपने आरोपी ने दोस्तों के साथ पीड़िता और उसके भाई पर जो स्कूटी से जा रहे थे उन पर हमला किया और इस दौरान धारदार हथियार का इस्तेमाल किया और फायरिंग भी की, जिसमें पीड़िता की रीढ़ की हड्डी में बताया जा रहा है कि गोली धसी हुई है।
तो एक तरह से कहें कि जो दरिंदगी है Rajasthan में महिलाओं के साथ, या कहें कि जो पिछले कुछ समय से चर्चाओं में है और इस मामले में Rajasthan में महिला अपराध दुष्कर्म के मामलों में बढ़ोतरी भी देखी गई, जो एनसीआरबी का डेटा था। चुनाव में बड़ा मुद्दा भी बना, कहा कि हालात बदलेंगे, BJP के दावे थे, सरकार बदली, लेकिन फिलहाल इस तरफ कोई बदला हुआ रुख दिखाई नहीं दे रहा है। और आपको सुनवाई देते हैं कि पहले पूर्व सीएम Ashok Gehlot भी पहुंचे एसएमएस हॉस्पिटल जहां महिला का इलाज चल रहा है, उन्होंने क्या कहा और BJP सरकार की तरफ से राज्यवर्धन सिंह राठौड़ उद्योग मंत्री ने भी क्या कहा, दोनों के रिएक्शन सुनवा देते हैं।
ये तो कोई माफी होगी, कार्रवाई तो हो नहीं सकती। लापरवाही से ब्लड चढ़ गया, जान चली गई, तो सरकार की तरफ से क्या रेस्पॉन्स है? क्या उनके परिवार का ध्यान रखा जा रहा है? कोई मुआवजा दिया उनको, परिवार वालों को?
सर परिवार का एक ही बच्चा था बीस साल का।
जो कुछ भी कह, तो बहुत दुखद बात है, एक बच्चा तो वो चला गया, तो इससे बड़ी दुखद बात क्या हो सकती है? तो ऐसी घटनाएं होती जा रही होती जा रही है, तो दुखद बात है कि उस पर कार्रवाई क्या हो रही है? घटना दुर्घटना देश भर में होती है, प्रदेश में होती है, पर Rajasthan एक शांतिप्रिय प्रदेश रहा हमेशा से। हमारे वक्त में कोशिश की गई ऐसी घटनाएं कम से कम हो।
भारतीय जनता पार्टी की सरकार, Rajasthan के अंदर भजनलाल जी की सरकार महिला सुरक्षा के लिए बिल्कुल सचेत है और उदाहरण बनाया जाएगा। जो ऐसे अपराध करेगा उसके उदाहरण बनाया जाएगा। जो ऐसे अपराध करने के अंदर शामिल भी होगा, चाहे वो वर्दी ही क्यों ना पहनता हो, उसके ऊपर कड़ी कार्रवाई करी जाएगी। जहां तक अपनी इस बच्ची का सवाल है, हमारी प्राथमिकता है कि इसकी जान बचे। सबसे बेहतरीन मेडिकल सुविधा यहाँ पे दी जा रही है। अभी डॉक्टरों के साथ बहुत विस्तृत इस पर चर्चा हुई और उनसे चर्चा करने के बाद ये जो बोर्ड है इसको खुली छूट दी हुई है। अगर मेडिकल एडवाइस दी जाती है तो मेडिकल एडवाइस पर मुख्यमंत्री साहब को भी हमने खबर कर दी है, तुरंत यहाँ से बड़े अस्पताल एम्स में ले जाने की जरूरत पड़ी तो ले जाया जाएगा। हमारी दो प्राथमिकता है, पहली इस बच्ची की जान बचे और दूसरी कोई भी ऐसी जघन्य अपराध करने की सोचे भी नहीं, विचार भी ना करे, उसके ऊपर कड़ी कार्रवाई होगी।
तो दोनों पक्ष आपके सामने, पूर्व सीएम कह रहे हैं जांच होनी चाहिए किस तरह से घटना हुई और सरकार कह रही कि उदाहरण पेश करेंगे। मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं, BJP Congress के प्रवक्ता हमारे साथ जुड़ चुके हैं और योगेंद्र योगेंद्र कुमार जोशी रिटायर्ड पुलिस अधिकारी भी हमारे साथ होंगे। पहला सवाल BJP के स्पोक्स पर्सन से लेंगे, तीनों मेहमान इस वक्त हमारे सामने मौजूद हैं। कृष्ण कुमार जानू BJP से हैं। कृष्ण जी, नवंबर 2023 में पीड़िता ने कोर्ट में आ, आ, पुलिस के सामने जाकर कहा कि मुझे खतरा है, सुरक्षा दीजिए, क्योंकि जमानत पर छूट कर आया आरोपी और अब धमका रहा है। पुलिस ने सिर्फ परिवाद दर्ज किया और उसकी परिणति यह हुई कि सुरक्षा मिली नहीं। 24 फरवरी की घटना, अब वो मौत और जिंदगी के साथ में जूझ रही है। आपकी सरकार आई थी महिला अत्याचार कैसे सहेगा Rajasthan, इस नारे के साथ में। वो उन नारों को शायद आप भूले नहीं होंगे, जनता भी नहीं भूली है। पूरे प्रदेश में उन नारों को आपने होर्डिंग पोस्टर्स के जरिए लगाया, महिलाओं ने भरोसा भी जताया आप पर। Rajasthan की महिलाएं अक्सर सरकारों में बड़ी भूमिका भी निभा रही हैं बनाने में अब। लेकिन नौबत हाल अगर देखें तो जो आरोप आप Congress पर लगा रहे थे पिछले पांच सालों में कि दुष्कर्म में, महिला दुराचार में Rajasthan प्रगति कर रहा है, हम उसको दुरुस्त करेंगे व्यवस्था को, क्या कहेंगे आप इस घटना पर?
देखिए, घटना दुखद है, लेकिन अपराध की पृष्ठभूमि को देखा जाए तो जून 2023 में इस अपराध की घटना को कारित किया गया था और सरकार ने और जांच एजेंसियों ने तब इतना कमजोर अनुसंधान किया कि नवंबर में ही अपराधी को जमानत मिल गई और जमानत मिलने के बाद उसने जिस प्रकार की धमकियां दी और अवसर देखकर
हम्म। जी। आपका
इस सारे सरकार की संजीदगी में कोई कोताही नहीं है। पुलिस अब अपराधियों को गिरफ्तार करने के बाद उनका जुलूस निकाल रही है।
हम्म।
जिस प्रकार की भी कठोर कार्रवाई विधि सम्मत प्रक्रिया में हो सकती है वो सब करने की तैयारी की जा रही है और पीड़िता को संरक्षण के साथ साथ स्वास्थ्य लाभ की भी संपूर्ण चिंता मुख्यमंत्री और बाकी सारे मंत्री लोग भी उससे मिलकर अपनी भावना प्रकट कर चुके हैं। कहने के लिए सीधे तौर पर यही है कि Congress ने पांच साल में Rajasthan में कानून का इकबाल खत्म किया था, हम सौ दिन में कानून का इकबाल स्थापित कर पाएंगे।
जी।
उनकी बुनियाद की कुछ घटनाएं आपराधिक अगर घट रही हैं, उनको भी घटने से रोकने का पूरा बंदोबस्त किया जा रहा है।
कृष्ण जी, ये ये आपसे कम से कम अपेक्षा नहीं थी कि आप इस घटना का बैकड्रॉप समझाकर बचाव करेंगे खुद का। नवंबर में निश्चित रूप से जमानत पर आया आरोपी, लेकिन सरकार अब आप ही की है, सौ दिन करीब करीब हो चुके हैं आपको। अब आप कहें कि और घटना अब आपकी सरकार में इस आरोपी ने अंजाम दिया है इसको, तब से दिसंबर से घटना जो नवंबर की है उसके बाद सुरक्षा मांगी थी महिला ने, दो महीने से तो आप सुरक्षा दिलवा ही सकते थे।
देखिए,
अब तो आपके विधायक भी उस एरिया से, वहां से आपके विधायक भी जीत कर आए।
निश्चित रूप से निश्चित रूप से आपने हमारे वरिष्ठ मंत्री का बयान घटना इस डिबेट को करने से पहले सुनवाया है,
नहीं, बयानों से क्या होगा? आपने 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 वारदात वारदात की ग्रेविटी देखी है आपने? अंग अंग घायल कर दिया गया युवती का, हर जगह वार किया गया, गोली मारी गई।
आपने भी कार्रवाई की गतिविधि तो देखी है।
मतलब डॉक्टर्स का ये कहना है कृष्ण कुमार जी कि को, पूरी कोशिश की गई कि महिला बची ना पाए। अब आप कह रहे हैं कि पुलिस आरोपियों का जुलूस निकाल रही है, हमारा बयान सुन लीजिए।
अच्छा, एक बात बताइए, एनडीटीवी पर आपसे पहले अलग कार्यक्रम के एंकर का सवाल होता है तो आप जवाबदेह नहीं होते।
हम्म।
अपराध की बुनियाद अगर Congress के कार्यकाल में रखी गई है तो उसके लिए भजनलाल सरकार जो है वो प्रिकॉशन भी डिजाइन कर सकती है, अपराध के बाद उपचार कर सकती है।
अरे सर, सवाल का सुरक्षा, पुलिस सुरक्षा से सवाल का क्या लेना देना? मैं सवाल पूछ रहा हूं आपसे।
आप, आपके संदर्भ तत्काल से जोड़ने का अभिप्राय क्या है?
नहीं, अभिप्राय यह कि नवंबर 2023 में पुलिस से सुरक्षा मांगी गई, दिसंबर में आपकी सरकार बन गई, दिसंबर, जनवरी और फरवरी, करीब करीब तीन महीने से आप Rajasthan में हैं। अभी भी आप बचाव करेंगे कि पुराना मामला था इसलिए पुलिस ने सुरक्षा नहीं की और ये हादसा हो गया।
इसे क्या कहेंगे आप?
इसका एनडीटीवी के एंकर के सवाल पूछने से क्या सरोकार है कृष्ण कुमार जी?
देखो, निश्चित रूप से पुलिस प्रशासन के जिन लोगों ने लापरवाही का आचरण किया है, अभी थोड़ी देर पहले राज्यवर्धन जी का बयान आपने सुना होगा कि अपराध में शामिल और अपराध को संरक्षण देने वाला कोई भी हो, चाहे वर्दी वाला हो, अपराधी और अपराध को संरक्षण देने वाला कोई नहीं बचेगा।
हम्म।
इस बात के पुख्ता बंदोबस्त किए जा चुके हैं।
ठीक है, अब अब आप मान रहे हैं कि पुलिस पुलिस ने ढील की है और पुख्ता इंतजाम अब अब करेगी आपकी सरकार। आप दर्शकों के लिए बता दें, कॉल भी कर सकते हैं आप eight one seven eight triple nine two zero one, ये हमारा नंबर है। सीधे आप अपनी Rajasthan में सुरक्षा को लेकर और महिला सुरक्षा को लेकर खासतौर पर अपनी राय रख सकते हैं। इस घटनाक्रम पर भी आ, मेरे साथ retired additional SP Yogendra Kumar Joshi भी मौजूद हैं। जोशी साहब, एनडीटीवी पर आपका स्वागत। पूरा घटनाक्रम आपने सुना होगा, अगर आप वाकई इसको पढ़ें और समझें तो निश्चित रूप से जो 11-12 साल पहले घटना हुई थी दिल्ली में, निर्भया कांड जैसी, उस तरह का वाकया लगता है। कोई कसर नहीं छोड़ी गई, पहले दुष्कर्म, फिर धमकी और फिर हमला। आप मानते हैं कि पुलिस ने बड़ी ढिलाई बरती है इस मामले में? उल्टा चश्मदीद भाई जो है पीड़िता का, उसका तो कहना ही है कि पुलिस के साथ में फोटो है, फोटोग्राफ सोशल, सोशल मीडिया पर शेयर करता था आरोपी राजेंद्र यादव, तो इससे तो आमजन में खौफ होगा। जो आरोपी जो पुलिस के साथ में उस तरह के उसके संपर्क हैं, तो निश्चित रूप से किसी भी पीड़ित में खौफजदा होना लाजमी है। क्या कहेंगे सर आप इस घटना पर?
देखिए मनीष जी, मैं यही कहूंगा कि ये घोर लापरवाही थी और इस प्रकार की लापरवाहियां समय समय पर प्रत्येक थानों में होती रही हैं, लेकिन इसके ऊपर न तो प्रशासनिक अधिकारी जो इनके ऊपर मॉनिटरिंग करते हैं ये भी एक्शन नहीं लेते, और हमारे राजनेताओं का एक दुर्भाग्य है कि जब जिसकी सरकार होती है वो उस पुलिस को अपनी मानने लग जाता है, और जब वो दूसरे की सरकार होती है तो वो पुलिस को दूसरी मानने लग जाता है।
जी।
दो महीने पहले यही सरकार Congress की थी और अब दो महीने बाद यही सरकार BJP की है। अब ये क्या कर रहे हैं कि ये इन पुलिस वालों को ये कह रहे हैं कि साहब हमने ये किया, हमने वो किया। मैं ये कह रहा हूं कि पुलिस की जिम्मेदारी ये जब तक निश्चित नहीं करेंगे, जब तक अपराधों में कोई किसी प्रकार की कमी नहीं आएगी। सरकार बदलने से क्या होता है? सरकार बदलने के बाद में एक्शन लेना कि पुलिस में परिवर्तन मिले। आप आम नागरिक अगर थाने में जाता है तो उसकी रिपोर्ट दर्ज हो। आप देखिए इसके अंदर वो महिला थाने में जाती है और वो कहती है कि साहब मुझे इस प्रकार के वो बदमाशी बदमाश मुझे हत्या करने की धमकी दे रहा है, तो आप बताइए उसके बाद भी तेईस तारीख के बाद तक अब तक कोई कार्रवाई नहीं की, उसको लेके बैठे हुए हैं ये लोग। या तो ये उससे डरते थे या ये उसमें शामिल है। मैं ये कह रहा हूं कि एक सौ छाछठ ए, ए के साथ कार्रवाई के साथ साथ इन पुलिस वालों को भी एक सौ बीस बी का मुलजिम बनाना चाहिए। क्यों? क्योंकि ये, ये कोई मतलब नहीं होता कि साहब हमने, हमारे पास कंप्लेंट आ गई थी, हमने क्या किया, इन्होंने नहीं किया तो हमने सस्पेंड कर दिया। सस्पेंड करना कुछ नहीं होता, इनको बर्खास्त करो। अनुच्छेद तीन सौ ग्यारह का आ, काम में लेकर के इन्हें नौकरी से निकाल देना चाहिए। मैं ये कह रहा हूं कि मैं ये कह रहा हूं कि एएसआई को सस्पेंड करने से क्या मतलब है?
बिल्कुल बिल्कुल जोशी साहब जी।
एसएचओ को पूरी जानकारी रहती है, डीवाईएसपी को पूरी जानकारी रहती है। थाने में सुप्रीम कोर्ट ने कह रखा है कि थानों में सीसीटीवी कैमरे लगाएं, आज तक इन्होंने सीसीटीवी कैमरे नहीं लगाए, कोई प्रयास ही नहीं करता कैमरे लगाने का।
और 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 इस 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 घटना में तो जोशी साहब सबसे बड़ी गैर करने गौर करने वाली बात है कि थाने के बताया जा रहा है कि 20-30 मीटर दूर पे घटना हुई है, पुलिस 10 से 15 मिनट बाद वहां पहुंची है।
मैं वही कह रहा हूं कि पुलिस, हमारे यहाँ सबसे बड़ी दुर्भाग्य की बात है कि पुलिस की पोस्टिंग राजनीतिक नेता अपनी इच्छा से करते हैं। आज से 20 साल पहले ऐसा नहीं होता था। एसपी को जिला चलाने के लिए स्वतंत्रता होती थी, जिले में किस थाने में एसएचओ लगेगा ये एसपी का अधिकार होता था, आईजी का अधिकार होता था उसकी रेंज में लगाने का।
जी बिल्कुल।
लेकिन आज स्थिति क्या है, एमएलए एमपी अपना आईजी लगाएंगे, अपना एसपी लगाएंगे ताकि उनकी बात सुनी जाए, और उसका नतीजा क्या होता है, जनता को खामियाजा भुगतना पड़ता है।
नतीजा इस तरह की घटनाएं होती जोशी साहब, बिल्कुल ये पूरे Rajasthan के सामने है।
और
और हमारे साथ इस वक्त दर्शक भी मौजूद हैं, हरिशंकर हनुमानगढ़ से मौजूद है, वो वो भी अपनी बात रखना चाहते हैं। जी हरिशंकर जी बताइए।
सर, ये जो Jaipur में घटना हुई है, जो बच्ची वाली,
जी,
जो गंडासे से मारी गई थी लड़की, इस व्यक्ति को जमानत मिल गई थी सर।
जी।
तो ये न्याय व्यवस्था पर भी है ना कि ऐसे व्यक्तियों को जमानत मिल जाती है और फिर बेखौफ होकर वो वारदात, और पहले धमकी भी मिली थी, इसलिए पुलिस को भी कुछ ट्रेनिंग, कुछ ऐसी व्यवस्था हो ताकि पुलिस भी कुछ करे और पुलिस को बिल्कुल स्वतंत्र छोड़ दिया जाए और न्याय व्यवस्था में भी ऐसे अपराधियों को जमानत नहीं दी जाए सर।
हम्म।
और जमानत दी जाए तो उसके बाद उन पर मॉनिटरिंग की जाए, कम से कम जो बलात्कार के आरोपी है उन पर पुलिस को डेली मॉनिटरिंग करनी चाहिए, उनको थाने में हाजिरी लगवाना दो बार और ऐसे कार्य करने चाहिए सर।
बिल्कुल बिल्कुल हरिशंकर जी, इत्तेफाक रखते हैं इस बात से। हमारे साथ एक्सपर्ट है, उनका भी रुख करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया आपने अपनी बात रखी। हमारे साथ इस वक्त एक और दर्शक गोपीचंद मौजूद हैं जोधपुर से, उनका रुख करेंगे। जी गोपीचंद जी, अपनी बात रखिए आप भी, क्या आपका व्यू है इस मामले को लेकर?
मेरी तो साहब यही बात है कि ये राज चेंज होता है तब तक तो कहते हैं हम अपराध पर ऐसे करेंगे, लगे हम लगाएंगे, सुरक्षा देंगे, और अब राज कर रहे हैं ये पिछली राज की भाषा बोल करके।
उसमें ऐसे हुआ ऐसे हुआ, तो उसको तो हमने पनिशमेंट दे दिया। आप इसलिए राज सरकार की तो बात ही मत करो, हमने उसको पनिशमेंट दे दिया, उन्होंने सुरक्षा नहीं करी, सामाजिक सरोकार नहीं निभाया, इसलिए तो वो सरकार से हट गई। अब आप उसके तो नाम लेना ही बंद कर दो, आप सुरक्षा दो और सुरक्षा की बात करो।
बिल्कुल बिल्कुल, सुरक्षा देनी चाहिए, सुरक्षा की बात करनी चाहिए। निश्चित रूप से कृष्ण कुमार जानू सुन रहे होंगे, ये आप ही के लिए बात है। कृष्ण जी की पुरानी सरकार गई इसलिए तो जनता ने हटा दिया, अब आप अपनी बात कीजिए। अब जिस तरह से मैं एडिशनल एसपी साहब से भी बात कर रहा था कि धाराएं जोशी साहब 323, 504, 506, 376, क्या इतनी आसान धाराएं कि आसानी से आरोपी को, इतने गंभीर आरोपी को जमानत मिल जाए और फिर वापस से धमकाने लगे और इतनी बड़ी वारदात को अंजाम दे दे?
देखिए मनीष जी, कुएं में भांग गिरी हुई है। जिस तरह से पुलिस काम करती है, जिस तरह से अभियोजन, हमारे देश का अभियोजन काम करता है और जिस तरह से हमारी न्यायपालिका काम करती है, ये सर्वविदित है।
हम्म
इसमें कोई फर्क नहीं है कि साहब एक हमारी सब चीजें जो है मिलकर के किसी अपराधी को सजा दिलाती हैं। तो इस अपराधी को दो महीने में ही जमानत मिल गई। इसका मतलब यह है कि हमारे अभियोजन ने न्यायालय के समक्ष पूरे साक्ष्य नहीं रखे, न्यायालय के समक्ष पूरी बात नहीं रखी और न्यायपालिका ने उस गंभीरता को देखते हुए उसकी जमानत खारिज नहीं की। तो मैं ये कहना चाहता हूं कि इस प्रकार की वारदातों में जहां भी इस तरह से घटनाएं घटती हैं उसमें पुलिस के अधिकारी का और जो अभियोजन करते हैं, क्योंकि अभियोजन भी पुलिस के पास ही है, वो भी राज्य सरकार का ही अंग है, तो इनको ऐसे अपराधी की जमानत न हो, उसके लिए पुख्ता साक्ष्यों को एकत्र करके न्यायालय के समक्ष रखना चाहिए। मैं ये कहता हूं, श्यामनगर में बैंक डकैती हुई, विधायकपुरी Jaipur में बैंक डकैती हुई, आप देखिए अभियुक्त नहीं पकड़े गए। और अभी झोटवाड़ा में जब पीएनबी बैंक में बैंक डकैती हुई, जब कैशियर के गोली मारी गई तो वो अभियुक्त पकड़ा गया। तो आप बताइए कि दो बैंक डकैतियां हो गई है, पुलिस ने उसको नहीं पकड़ा और वो पकड़ में तीसरी बैंक डकैती में आया। मैं ये कह रहा हूं कि जितने भी गंभीर प्रकृति के अपराधी हैं उनके ऊपर पुलिस एक्शन नहीं लेती। आप बताइए, पंजाब में अपराधी अपराध करता है, अजमेर में मिलता है, केरल में गोली है, वहां चौबीस पच्चीस करोड़ की लूट करी है, अजमेर में अभी गोली चलाई है। मैं ये कहता हूं, Rajasthan क्या इतना सॉफ्ट कॉर्नर है?
हम्म
यहाँ पर अपराधी आके पनाह ले लेते हैं, यहाँ अपराधी आके अपराध करते हैं।
जी बिल्कुल
बताइए, जो अभी जो अभी यहाँ बाल गृह से भागे गए हैं अपराधी, उनमें से एक अपराधी एक व्यापारी को दस लाख रुपए की फिरौती की धमकी दे रहा टेलीफोन पे। तो मैं ये कह रहा हूं, सरकार बदलने से अपराधी नहीं बदलता, सरकार बदलने से पुलिस नहीं बदलती।
बिल्कुल,
मैं ये कहता हूं, इस सरकार को इस सरकार को कौवा मार के लटकाना पड़ेगा।
बहुत मौजूद बात कर रहे हैं आप एकदम जी
जब तक ये कौवा मार के नहीं लटकाएगी, जब तक किसी की आंख नहीं होगी। और मैं आपके चैनल के माध्यम से कहता हूं कि इनको सख्ती करनी चाहिए और जो एमएलए एमपी कहते हैं उन अधिकारी कर्मचारियों की पोस्टिंग नहीं होनी चाहिए, उनके काम के हिसाब से पोस्टिंग होनी चाहिए।
बिल्कुल। बिल्कुल, अब सवाल अनूप ठाकुर से भी लेंगे हमारे साथ। इस बीच अनूप जी आप तक वापस लौटेंगे। कांतिलाल प्रजापति एक दर्शक यवतमाल महाराष्ट्र से मौजूद है। निश्चित रूप से ये सिर्फ Rajasthan का ही मुद्दा नहीं है, महिला सुरक्षा पूरे देश का मुद्दा है, एक आधी आबादी का मुद्दा है और यही यही वजह है कि सिर्फ Rajasthan नहीं उसके बाहर से भी दर्शक जुड़ रहे हैं। जी कांतिलाल जी अपनी बात रखिए।
सर बात क्या रखे सर, ये जो अभी हमारे देश में है ना, सामाजिक नीतियां तो खत्म हो गई। पहले क्या है कि बहन बेटियों की सुरक्षा, पड़ोसी कोई गांव की जाता था तो दूसरे पड़ोसी को जिम्मेदारी सौंप के जाता था कि हमारी बहन बेटियां घर में है। और आज क्या समय हो गया कि अभी किसी एक दूसरे के ऊपर विश्वास तक रहने का समय खत्म हो चुका और अभी आज के समय में सिर्फ हमें कानून व्यवस्था पे विश्वास है, और कानून व्यवस्था में भी ऐसे हरामखोर भर्ती हो जाते हैं साहब के वो क्राइम रोकने की बजाय वही क्राइम को बढ़ावा देते हैं।
हम्म। ठीक है, ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल, कानून व्यवस्था को लेकर सवाल है। बहुत शुक्रिया कांतिलाल जी, आपने बात रखी। एक और दर्शक हमारे साथ इस वक्त हंसराज श्री गंगानगर से मौजूद है। जी हंसराज जी, क्या कहना है, कानून व्यवस्था का मसला है, महिला दुष्कर्म की एक और बड़ी वारदात, क्या बतौर राजस्थानी आपका इस पर मत है?
सर मेरा ये कहना है कि ये पूरा पूरा मामला जो है पुलिस से मिली भगत के बगैर नहीं हो सकता। अब पुलिस अगर मिली ना होती तो ये घटना नहीं होती। उसको जानबूझ के जमानत दी, कम से कम ध्यान भी नहीं रखा। तो ऐसे पुलिस कर्मियों के साथ तो वही व्यवहार होना चाहिए जो बाकी के साथ होता है। साथ के साथ उनको घर बिठा देना चाहिए सर।
ठीक है, बहुत शुक्रिया हंसराज जी अपनी बात रखने के लिए। इस वक्त पर Congress के प्रवक्ता का रुख करेंगे, अनूप ठाकुर हमारे साथ मौजूद है। अनूप जी, सवाल निश्चित रूप से अब सरकार बदल गई, आपके लिए बड़ा आसान है इन पर उठाना, लेकिन जो मामला है प्राइमा फेसाई देखें, जून 2023 की एफआईआर है जो लॉन्च की गई, नवंबर में आरोपी को जमानत मिल गई और जिस तरह से अभी एडिशनल एसपी हमारे साथ मौजूद है जोशी साहब और दर्शक भी कह रहे हैं कि जो ट्रायल अभियोजन है वो इतना कमजोर किया जाता है कि इस तरह के अपराधी को, आरोपी को जमानत मिल गई और उसकी हिम्मत देखिए फिर से वो पीड़िता को धमकाने लगा और जब केस वापस नहीं लिया तो आज उसका वो हश्र किया है कि पीड़िता जीवन और मौत के बीच में जूझ रही है। ये मामला सरकारें आने और बदलने का नहीं है। BJP कहेगी कि आपके वक्त का ये केस है, अब आप कह देंगे कि BJP आ गई है इस मामले को सुधारी। आरोप आपके स्थानीय विधायक पर भी लग रहे हैं, तत्कालीन विधायक और मंत्री भी थे राजेंद्र यादव। कहा जा रहा है कि उन्होंने उस तरह से पॉलिटिकल शरण दी हुई थी इन आरोपियों को। क्या कहना है आपका?
देखिए मनीष जी, अगर आरोप लगाना आसान है अगर किसी ने शरण दी थी, प्रमाणित करें, उनके खिलाफ कार्रवाई करें।
हम्म।
केंद्र में, राज्य में दोनों तरफ इनकी सरकारें हैं। लेकिन नितांत दुर्भाग्यपूर्ण बात यह है कि ये Congress के समय में हुआ, ये BJP के समय में हुआ, ये कह के पल्ला झाड़ देने से मात्र से इन चीजों से हमारा देश और प्रदेश नहीं बचेगा।
हम्म।
ये तो आप देखिएगा कि भारतीय जनता पार्टी ने महिला सुरक्षा के मामले पे, क्राइम के मामले पे ये कह के सत्य सत्ता हथियाई कि हम सुरक्षा देंगे, सुरक्षा की बात की, और उसके बावजूद अभी तक सरकार जिम्मेदारी लेने को तैयार नहीं है। निश्चित रूप से सरकार को इस कृत्य की जिम्मेदारी लेनी चाहिए। बल्कि प्रधानमंत्री जी गारंटी गारंटी महिला सुरक्षा की गारंटी करते थे, मणिपुर के मामले पे कभी वो बोलते नहीं है। अभी यहाँ बैंक डकैतियां हो जाती है, जोशी जी बता रहे हैं तीन बैंक डकैतियां।
अनूप जी, इस मामले तक सीमित रहे हम। इस मामले को कम से कम ये एक, मैं निश्चित रूप से अपराध पूरी तरह से कानून व्यवस्था का मामला है, लेकिन इस अपराध की भी बात करें, अपराध इसलिए भी गंभीर है क्योंकि ये ये इस चीज से आप पल्ला नहीं झाड़ सकते कि आपकी सरकार में जब थी, वहीं आपके विधायक थे Kotputli में, तब मामला दर्ज हुआ, आरोपी को जमानत मिली नवंबर में, तभी भी आप ही की सरकार थी, ट्रायल कमजोर हुआ, यह कहना है पुलिस अधिकारी हमारे साथ मौजूद है, कहना है कि ट्रायल कमजोर हुआ।
मनीष जी, मामला दर्ज हुआ, मामला दर्ज हुआ, गिरफ्तारी हुई और न्यायालय ने जमानत सरकार ने नहीं दी, जमानत न्यायालय ने दी है।
आप ये तो मानिए कि आपके वक्त में ढिलाई हुई, आप आप इस बात को नहीं मानेंगे कि आपके समय में भी ढिलाई हुई।
अभियोजन कमजोर था, पुलिस की मिली भगत हुई। अगर कहीं भी कोई ढिलाई हुई है उसकी जांच होनी चाहिए। हमारी सरकार वर्तमान में होती है, हम जांच करते हैं, उन पुलिस अधिकारियों के विरुद्ध कार्रवाई भी करते हैं।
हम्म।
भारतीय जनता पार्टी ने इसी मुद्दे पर सत्ता हथियाई है, तो अभी तक इन्होंने क्या फैसले किए? सौ दिन की कार्य योजना थी, सौ दिन हो गए, सौ दिन में बैंक डकैतियां भी हो गई। एक मुकदमा दर्ज कराने के लिए रेप पीड़िता को टंकी पर चढ़ना पड़ जाए, गुहार लगानी पड़े।
वही आरोप आप, आप वही आरोप आप पर लगते थे जब इनकी सर, इनकी ये विपक्ष में बैठे थे BJP पार्टी, और अब आप उन पर आरोप लगाएंगे।
जोशी साहब बड़ी अच्छी बात कर रहे थे कि सरकारें आएंगी सरकारें जाएंगी, लेकिन कम से कम मुकदमा दर्ज करना तो चाहिए।
निश्चित रूप से BJP Congress का मसला है भी नहीं अनूप जी।
हमारी सरकार में, हमारी सरकार में रिपोर्ट दर्ज कराना
हम्म ठीक है, वो आप अपनी सरकार की अब, अब उपलब्धियां गिनाएंगे, लेकिन असल में तो जब सरकार को खारिज किया लोगों ने, इसीलिए खारिज किया कि कानून व्यवस्था वाकई एक बड़ी चुनौती बन गई थी आपकी सरकार के लिए।
पक्ष में मुकदमा भी दर्ज।
हालांकि BJP प्रवक्ता भी अपना बचाव करते दिखाई पड़ रहे, लेकिन मानना ही चाहिए कि फिलहाल जो कानून व्यवस्था की चुनौतियां हैं उनको दुरुस्त किया जाए और इस तरह के मामले कम से कम महिलाओं को दोबारा नहीं झेलने पड़े, यही उम्मीद की जा सकती है। और पुलिस का जो नारा है, अपराधियों में खौफ, आमजन में विश्वास, वो कहीं साकार होता दिखाई पड़े Rajasthan में। फिलहाल मेरे साथ इतना ही, बाकी तमाम खबरों और अपडेट्स के लिए आप जुड़े रहे NDTV Rajasthan के साथ। नमस्कार।